प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट ब्रत, नियम और स्रध्धा के साथ करता है उसे इस संसार में शुकों की प्राप्ति होती है एक आदसी के समान पाप ना सक, अन्य कोई ब्रत नहीं है हमारे हां हिंदू कैलेंडर के अनुशार और पंचांग के अनुशार इस समय मार्ग सिर्ष्यानी अगहन माहा चल रहा है इसके बाद पोश माहा आता है और इस माहा के कृष्ण पक्ष की एकादसी तिथी को सफला एकादसी का ब्रत रखा जाता है इस बार सफला एकादसी 19 दिसंबर को पड़ रही है ये साल 2022 की आखरी एकादसी होगी आये जानते हैं कि सफला एकादसी की तिथी शुबोर और महत्यों के बारे में बिस्तार से सफला एकादसी के बारे में आपको बता जए कि पंचांग के अनुशार इस साल पोश माह के कृष्ण पक्ष की एकादसी तिथी 19 दिसंबर 2022 को प्राता 3 बज कर 32 मिनट पर प्रारम्ब होकर 20 दिसंबर 2022 सुबह 2 बज कर 32 मिनट तक रहेगी उद्या तिथी को देखते हुए इस साल सफला एकादसी का ब्रत 19 दिसंबर 2022 दीन शोम बार को रखा जाएगा इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब एल्टर तब नो यॉर फेट सफला एकादसी ब्रत के परन का समय जो है वह आपको बता दे कि 20 दिसंबर 2022 को प्रातकाली 8 बचकर 5 मिनट से लेकर शुबह 9 बचकर 13 मिनट तक पारण आप कर सकते हैं सफला एकादसी का सास्त्री महत्य इस प्रकार है कि सास्त्रों के अनुशार सफला एकादसी के दिद ब्रत कर भगवान विश्न uwagę की पूझा करने से ब्यक्ति को शोवागय की प्रापती होती है साथी जो ब्यक्ति पूरी श्रद्धा और स्चे मन से भगवान विश्णू की पूझा और ब्रत करता है उसे मृत्यों के बाद बैकुंठ की प्राप्ती होती है साफला एकाथसी ब्रत में इन नीमों का बिशियस ध्यान रखना चाहिए जो लोग एकाथसी का ब्रत नहीं करते हैं उन्हीं इस तिंचावल का सेवन नहीं करना चाहिए एकाथसी ब्रत को कभी हरी वासर शमाप्त होने से पहले पारण नहीं करना चाहिए इसी तरह से द्वाथसी समाप्त होने से पहले ही एकाथसी ब्रत का पारण कर लिना चाहिए सास्त्रों में द्वादसी समाप्त होने के बाद ब्रत का पारण करना पाप के समान माना जाता है यदि द्वादसी तिति सुर्योदय से पहले समाप्त हो रही हो तो इस स्थिति में सुर्योदय को ब्रत का पारण किया जा सकता है द्वात सिति थी के दीन प्राता पूजन वे एवं ब्राम्वन को भूजन कराने के बाद ही ब्रत का पारण करना चाहिए। उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, बिलते हैं, ऐसे ही समसामिक वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैस्रिकिष्णा बंदे बात है।